तो 101 की हमारी इस बुक की डिकोडिंग में हम बात कर रहे हैं चौथे नंबर एग्जाम्पल की। हमने इससे पहले 3 वीडियो अपलोड की है। चौथे नंबर एग्जाम्पल पे हम बात कर रहे हैं, तो चौथा नंबर एग्जाम्पल पे हम बात कर रहे हैं फॉर्मूला कैलकुलेशन मेथड। जी हाँ, ये बहुत अच्छी चीज है फॉर्मूला कैलकुलेशन मेथड। इसके बारे में हम आपके सामने डिस्कस करेंगे कि क्या होता है फॉर्मूला कैलकुलेशन मेथड, और इसमें हम ये भी बात करेंगे कि सर्कुलर रेफरेंस क्या होता है। तो जैसे कि आप एक चीज जान लीजिए, फॉर्मूला कैलकुलेशन मेथड, जैसे कि मैंने यहाँ पे 20 लिखा, यहाँ पे 30 लिखा और दोनों को हमने प्लस कर दिया। मैं कोई भी चेंज करूंगा, एंटर प्रेस करते ही मेरा अपडेट हो जाता है 60। ऐसा क्यों? क्योंकि आप Excel ऑप्शन की ही बात कर ले या फॉर्मूला मेनू बार की बात कर ले, यहाँ कैलकुलेशन ऑप्शन में आपका ऑटोमेटिक है। मुझे बहुत से बच्चों का कॉल आता है कि सर मैं फॉर्मूला रिजल्ट अपडेट नहीं कर रहा है। ऐसा इसलिए अपडेट नहीं कर रहा है क्योंकि हो सकता हो मैनुअल पे हो। अगर इसको मैनुअल पे कर दिया जाए तो अगर मैं यहाँ पे कुछ भी अपडेट करूँ, यहाँ पे आपका अपडेट नहीं होगा। नीचे कैलकुलेट का ऑप्शन आ जाएगा। अब कैलकुलेट पे आप क्लिक कर दें या F9 को प्रेस कर दें तो आपका कैलकुलेट होकर रिजल्ट अपडेट हो जाएगा। और ये एंटायर वर्कबुक ही नहीं, पूरी एंटायर एप्लीकेशंस में वर्क होगा। कहीं भी फॉर्मूला ऑटोमेटिकली अपना रिजल्ट अपडेट नहीं करेगा जब तक कि कैलकुलेट पे क्लिक नहीं करते हो या आप कैलकुलेट now पे नहीं क्लिक करते हो, कैलकुलेट शीट पे क्लिक नहीं करते हो, तब तक आपका फॉर्मूला अपडेट नहीं होगा। तो इसका यूज क्या होता है, इसका यूज क्या होता है? तो इसका यूज होता है जब हम बहुत बड़ी फाइल, जब हम बहुत बड़ी फाइल पे काम करते हैं, मतलब कि 500-700 MB में उसमें बहुत सारे फॉर्मूले लगे हुए हैं, बहुत सारे Tricks वगैरह लगे हुए हैं, तो उस केस में क्या होता है कि हम कुछ एंट्री करते हैं तो एंट्री करने के बाद वो कैलकुलेशन करने में टाइम ले लेता है, नीचे कैलकुलेशन परसेंटेज दिखाने लगेगा आपको। ऐसा आपके साथ भी हुआ होगा कि कैलकुलेशन परसेंटेज यहाँ पे दिखाया होगा, हर एंट्री में 10 सेकेंड, 20 सेकेंड, 30 सेकेंड ऐसे टाइम लेता है। तो हम लोग data एंट्री में एजिटेट हो जाते हैं या फिर बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, तो हम लोग क्या करते हैं कि फॉर्मूला को मैनुअल मोड में कर देते हैं। जी हाँ, फॉर्मूला को मैनुअल मोड में कर देते हैं और मैनुअल मोड में करने के बाद हम अपनी एंट्री कर लेते हैं, उसके बाद हम फॉर्मूला को अपडेट करते हैं। जैसे यहाँ पे देखिए, अभी हमने सारे एंट्री कर दी, मैं हमने सारे फॉर्मूले की एंट्री कर देता हूँ।
अब देखिए हम यहाँ कैलकुलेट पे क्लिक करें या कैलकुलेट पे क्लिक करें, ओके करते हैं, आप देखिए पूरा का पूरा रिजल्ट अपडेट हो गया, हो गया। तो इस तरह का चीजें हम करते हैं अपने office में। अब इसमें कैलकुलेशन ऑप्शन में दो होता है, एक होता है ऑटोमेटिक हमने कर दिया तो ऑटोमेटिक हुआ, दूसरा ऑटोमेटिक एक्सपर्ट data टेबल। जो data टेबल होता है उसमें आप चाहते हैं कि मेरा फॉर्मूला ऑटोमेटिकली कैलकुलेट ना हो, तो data टेबल मतलब नहीं कि आपका data, मतलब data टेबल वो होता है जिसको आपने फॉर्मेट जैसे टेबल या इंसर्ट में जो टेबल बना के आप यूज करते हैं, ये टेबल उसकी बात कर रहा हूँ, उसका यूज कर सकते हैं। ये हमारा फॉर्मूला कैलकुलेशन मेथड होता है। इसमें एक सर्कुलर रेफरेंस होता है जो कि बुक में नहीं दिया हुआ है, लेकिन मैं अपनी तरफ से ऐड कर रहा हूं। सर्कुलर रेफरेंस क्या होता है, देखिए जैसे मान लीजिए कि हमारा B यहाँ पे लिखा हुआ है B1 plus 20, result 20 आया, और B1 हमने दे दिया C1 plus 20, okay, तो C2 plus 20, और C2 में फॉर्मूला हमने दे दिया A1 plus 20। यहाँ पे सर्कुलर रेफरेंस आ गया। क्यों? क्योंकि A1 depend है B1 पे, B1 depend है C1 पे, और C1 depend है A1 पे, तो ये सर्कुलर रेफरेंस हो गया ना। आपने बोला कि भाई मुझे खाना राम खिला देगा, राम ने बोला कि खाना मुझे श्याम, मान लीजिए तीन बंदे हैं, राम, श्याम और घनश्याम। राम ने बोला कि मुझे खाना श्याम खिला देगा, श्याम ने बोला कि मुझे खाना राम खिला देगा, सॉरी घनश्याम खिला देगा, और घनश्याम बोला कि मेरा खाना राम खिला देगा। तो तीनों एक दूसरे पे डिपेंडेंट हो गए और तीनों को खाना नहीं मिला, क्योंकि श्याम बोला है कि मैं राम मुझे खिलाएगा, और सॉरी श्याम बोला है घनश्याम खिलाएगा, घनश्याम सोच रहा है राम खिलाएगा, राम सोच रहा है श्याम खिलाएगा, तीनों सोचते रह गए। तो कहने वाले यहाँ पे एक्चुअल वैल्यू नहीं हुई ना, क्योंकि A1 depend है B1 पे, B1 depend है C1 पे, और C1 depend है A1 पे। इसको बोलते हैं सर्कुलर रेफरेंस। यहाँ पे देखिए सर्कुलर रेफरेंस आ गया, मतलब ये फॉर्मूला को कैलकुलेट करने का कोई एक्चुअल कुछ मिला ही नहीं। हाँ, C1 depend होता अगर D1 पे तो रिजल्ट आपको यहाँ पे आता और रिजल्ट अच्छी तरह से आता। समझ गए? तो सर्कुलर रेफरेंस समझ में आया कि नहीं आप लोगों को?
नवीन जी
Yes sir.
Okay. तो आप लोग जो है इसके अभी जो है 1 मिनट में मेरा जूम जो है दोबारा से रीस्टार्ट होगा, तो जैसे आपने ज्वाइन किया था उसी प्रोसीजर से आप दोबारा ज्वाइन कर लीजिएगा। ओके।